हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं JM flexi cap fund direct plan growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो म्यूचुअल फंड है इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितनी स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें JM flexi cap fund direct plan growth के अंदर INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। अगर आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो क्या आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल लेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि JM flexi cap fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि फ्लेक्सी कैप के अंदर आता है और ये काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया वो पैंसठ पॉइंट जीरो नौ परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में तीस पॉइंट सात जीरो परसेंट का रिटर्न है। पांच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पांच साल में पच्चीस पॉइंट आठ एक परसेंट का रिटर्न है और अगर एनुअल रिटर्न की बात करें तो एनुअल रिटर्न है उन्नीस पॉइंट पाँच सात परसेंट का। अब हम लोग एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है एक सौ पाँच रुपया उनचालीस पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो ये एक पाँच स्टार यानी कि five star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपया का लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है इक्कीस सौ सात करोड़ का। अब बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो फिर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। उससे पहले अगर आपने अभी तक का अप स्टॉक पे अपना अकाउंट नहीं बनाया है और बनाना चाहते हैं तो आपके लिए अच्छा मौका है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो आपको आपको कुछ रिवार्ड्स मिलेगा और आपको अकाउंट ओपनिंग या फिर अकाउंट मेंटेनेंस का कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। अगर आप, आप स्टॉक में अकाउंट बनाना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से बना सकते हैं। अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप मंथली पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हजार, आपको मिलता छिहत्तर हजार तीन सौ छियालीस रुपया। तीन साल की बात करते हैं तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता है एक लाख अस्सी हजार, आपको मिलता है दो लाख निन्यानवे हजार सात सौ चौवन रुपया। पाँच साल की बात करते हैं तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता है तीन लाख, आपको मिलता है छह लाख इक्यावन हजार छह सौ छियासठ रुपया। अब बात करते हैं अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख पैंसठ हजार नब्बे रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख तेईस हजार दो सौ अड़सठ रुपया होता और पांच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख पंद्रह हजार एक सौ बिरानवे रुपया होता।
होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 62 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन और इसके सेक्टर वाइज डिस्कस करते हैं तो पहला नाम आता है ICICI bank limited financial, HDFC bank limited financial, Larsen and Toubro limited construction, State Bank of India financial, Bharti Airtel limited communication, Mahindra and Mahindra limited automobile, REC limited financial, Cipla India limited capital goods, housing and urban development corporation limited financial, ITC limited consumer staples के क्षेत्र में है। इसकी होल्डिंग एनालिसिस को अगर हम लोग देखें तो इक्विटी पे है निन्यानवे पॉइंट दो और कैश में है जीरो पॉइंट आठ परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे है सत्रह पॉइंट सात, अदर्स पंद्रह पॉइंट आठ, कैपिटल गुड्स पंद्रह पॉइंट आठ, कंस्ट्रक्शन बारह, ऑटोमोबाइल आठ पॉइंट आठ, एनर्जी सात पॉइंट पाँच, हेल्थ केयर छः पॉइंट एक, सर्विस पाँच पॉइंट आठ और कंज्यूमर स्टेप्स पे है पाँच पॉइंट पाँच परसेंट। इसके साथ साथ टेक्नोलॉजी पे है भी है पाँच परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो है छब्बीस पॉइंट चार तीन और पीबी रेशियो तीन पॉइंट सात नौ। अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो मिनिमम लमसम आपको एक हज़ार रुपया का करना होगा और अगर एसआईपी करते हैं तो मिनिमम एसआईपी आपको एक सौ रुपया का करना होगा। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि J J M flexi cap mutual fund है उसका फंड रिटर्न। तो एक साल का फंड रिटर्न है पैंसठ पॉइंट एक, तीन साल में तीस पॉइंट सात, पाँच साल में पच्चीस पॉइंट आठ और एनुअल है उन्नीस पॉइंट छः का। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है यानी कि equity flexi cap mutual fund का एक साल में छत्तीस पॉइंट दो, तीन साल में सत्रह पॉइंट आठ, पाँच साल में सोलह पॉइंट छः का। तो यहाँ से देखा जाए तो ये म्यूचुअल फंड हमेशा अपना कैटेगरी एवरेज से ज्यादा रिटर्न निकाल करके दिया है और अप्रोक्स जो है दुगुना रिटर्न आपको निकाल करके दिया है। इसी वजह से आप जब रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखेंगे तो एक साल में ये दो नंबर पे रैंक करता है, तीन साल में भी दो नंबर पे रैंक करता है और पांच साल में ये आपको एक नंबर पे रैंक करता दिखेगा। अगर आपने ऑलरेडी इसके अंदर इन्वेस्ट किया है तो फिर आप अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे। अगर आप फ्रेश बाय करना चाहते हैं flexi cap mutual fund तो J M flexi cap mutual fund आपके लिए अच्छा विकल्प है, आप INVESTMENT कर सकते हैं। अगर आपको इसके आसपास सिमिलर फंड्स देखना हो तो इसके आसपास सिमिलर फंड जो फ्लेक्सी कैप का इतने सारे हैं, लेकिन सभी का return JM flexi cap mutual fund के कंपैरिजन में कम है। तो only one JM flexi cap mutual fund आपके लिए best flexi cap fund बन सकता है अगर आप इन्वेस्ट करेंगे तो। इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट चार चार परसेंट का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीस दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग बात कर लेते हैं इसकी fund house and investment objects को। तो JM financial mutual fund total assist में इंडिया पर बत्तीस नंबर पर रैंक करता है। यह म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ पंद्रह सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तिहत्तर सौ पचास करोड़ का।
बात करते हैं J M flexi cap fund direct plan growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है J M financial mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ 15 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को। संजय कुमार छबरिया अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तिहत्तर सौ पचास करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी एक सौ पाँच रुपया उनचालीस पैसा। बात करते हैं J M flexi cap fund direct plan growth. ये एक काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एस I P amount एक सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम एक हजार रुपया का सेट किया गया है। अगर आप इन्वेस्ट किया हुआ पैसा तीस दिनों के अंदर निकालेंगे तो फिर आपको एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया J M flexi cap fund direct plan growth के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।